Hello friends, welcome back to my YouTube channel. आज इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे पैरालिसिस पेशेंट्स के फिंगर का मूवमेंट कैसे करना है। पेशेंट की रिकवरी देखिए किस प्रकार से हो गई है। पैरालिसिस के पेशेंट, ये पेशेंट ऐसे थे जिनका हाथ पहले बिल्कुल भी काम नहीं करता था। अब फिजियोथेरेपी और exercises के बाद आप देख सकते हैं किस प्रकार से इनका मूवमेंट कर रहा है। तो इस वीडियो में हम लोग पूरा हाथ की exercises पे फोकस करेंगे, कौन-कौन सी exercises करनी है, कैसे करनी है और कितनी करनी है। ये आप धीरे-धीरे अपने घर पे exercises करेंगे तो इससे आपको बहुत इम्प्रूवमेंट मिलेगा। हाथ की फिंगर मूवमेंट भी काम करना चालू कर देगी और हाथ भी बढ़िया काम करने लग जाएगा। तो फ्रेंड्स, अगर आप हमारे चैनल में नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें और इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें ताकि आपको हर एक exercises आसानी से समझ में आए और आप उसको सही ढंग से करें। एक्सरसाइज करना अलग चीज़ है और ढंग से करना अलग चीज़ है, क्योंकि अगर आप गलत exercises कर रहे हैं तो उसमें भी आपका इम्प्रूवमेंट डिले हो सकता है, लेट हो सकता है। तो फ्रेंड्स, आपको फिंगर के मूवमेंट करवाना है तो देखिए, जैसे आप फिंगर ओपन करवा रहे हैं तो आपको इस प्रकार से पीछे से फिंगर को प्रेशर देना है और पेशेंट को बोलना है कि अपनी फिंगर ओपन करें, मतलब उंगलियां को खोलें और आप रेजिस्टेंस देंगे अपनी उंगली से। तो इस प्रकार से आप 20 बार मूवमेंट करवा सकते हैं एक सिंगल सिंगल मूवमेंट का। तो ये देख सकते हैं इस प्रकार से इनका फिंगर एक्सटेंशन, जो एक्सटेंसर मसल्स हैं उसकी स्ट्रेंथनिंग होगी और हमारी फिंगर बढ़िया वो खुलने लग जाएगी। तो इसमें पेशेंट को समस्या नहीं होगी। तो धीरे-धीरे आपको करवाना है। अगर पेशेंट को दर्द होता है तो पहले आप कम प्रेशर दीजिए और जैसे जैसे दर्द कम होता जाता है तो आप प्रेशर को धीरे-धीरे बढ़ाते जाइए। तो इस प्रकार से पहली फिंगर का मूवमेंट हम लोगों ने किया, अब हम लोग दूसरी फिंगर का मूवमेंट कर रहे हैं। तो आप देख सकते हैं मैंने किस प्रकार से पकड़ा हुआ है, ऐसे ही आपको भी अपने पेशेंट को पकड़वा करके फिंगर को एक्सटेंशन करवाना है। फिंगर एक्सटेंशन मतलब फिंगर को ओपन करना है। पेशेंट को बोलना है कि वो आपको आपकी उंगली में जोड़ दें और आप उनकी उंगली में जोड़ देंगे। तो इस प्रकार से 20 बार इस वाली फिंगर में, सेकंड फिंगर में, थर्ड फिंगर में, फोर्थ फिंगर में, हर एक फिंगर में आपको 20-20 बार प्रेशर देना है। तो आप देख सकते हैं मैं एक बार ऊपर की तरफ प्रेशर दे रहा हूँ और अब मैं नीचे की तरफ प्रेशर दे रहा हूँ। तो आपको दोनों तरफ प्रेशर देना है। तो इसमें जो हमारी फिंगर एक्सटेंशन की मसल्स होती हैं वो दो प्रकार से काम करती हैं, क्योंकि ये टू जॉइंट मसल्स होती हैं। तो इसमें आपका एक्टिव इंसफिशिएंसी और पैसिव इंसफिशिएंसी में डिफरेंस होता है। ये चीज़ हम बाद में कवर करेंगे कि एक्टिव इंसफिशिएंसी क्या है और पैसिव इंसफिशिएंसी क्या है। ये फिजियोथेरेपी स्टूडेंट्स के लिए है, पेशेंट्स के लिए क्या ज़रूरी है वो मैं आपको सिर्फ बेसिक बता रहा हूँ यहाँ पे, क्योंकि आपको ये साइंटिफिक जो वर्डिंग है उसको समझने की ज़रूरत नहीं है। आप बस मूवमेंट को देखिए, मूवमेंट कैसे करना है। तो एक बार आपको ऊपर की तरफ जो हमारा फिंगर का टिप है उस तरफ प्रेशर देना है और दूसरा हम लोग को नीचे की तरफ प्रेशर देना है। तो इस प्रकार से हर एक फिंगर को प्रेशर दे करके उनको ओपन करवाना है। पेशेंट को बोलना है खुद करें। जैसे आप एक फिंगर की करेंगे तो बाकी तीन फिंगर रेस्ट में होनी चाहिए और जिस फिंगर की भी करेंगे बाकी फिंगर्स स्टेबलाइज करके उसकी फिंगर। अब जैसे मैं अंगूठे की कर रहा हूँ तो मैं अभी उंगलियों को रोक करके रखा हूँ ताकि उंगलियों का मूवमेंट ना हो, सिर्फ अंगूठे का मूवमेंट हो। तो इस प्रकार से भी पेशेंट जल्दी इम्प्रूव करेगा। फ्रेंड्स, बहुत इंपॉर्टेंट है exercises करवाना। अगर आप exercises नहीं करवाएंगे पेशेंट को तो पेशेंट अपना मूवमेंट भूलता ही जाएगा। अब आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, इतनी सारी exercises करने के बाद कितना बढ़िया मूवमेंट हो पा रहा है। पहले कितना मूवमेंट नहीं था, मतलब यहाँ तो मूवमेंट था ही नहीं। इस प्रकार से ये मूवमेंट कर रहे हैं तो बहुत ही अच्छा इम्प्रूवमेंट हो गया है। पहले कुछ भी नहीं कर पाते थे। अभी देखिए मैं इनको बोल रहा हूँ कि इस प्रकार से फिंगर और थंब को पकड़ें, तो इस प्रकार से ये हर एक फिंगर को पकड़ ले रहे हैं। चाहे मैं सेकंड फिंगर बोलूँ, चाहे मैं थर्ड फिंगर बोलूँ, ये हर एक मूवमेंट आसानी से अपने ब्रेन को बोल करके ब्रेन से कंडक्ट करवा पा रहे हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, बहुत अच्छा इम्प्रूवमेंट होता है पैरालिसिस में। ऐसा नहीं है कि पैरालिसिस के पेशेंट्स ठीक नहीं होते हैं। आपको विश्वास रखना है, physiotherapy करवानी है, exercises करवानी है और सही exercises और सही physiotherapy होना बहुत ज़रूरी है। कहीं पर भी अगर आपकी एक्सरसाइज में कुछ प्रॉब्लम आ रही है, आप हमारे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। कोई दिक्कत हो रही है exercises करने में, दर्द वगैरह हो रहा है, तो भी आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। आप निष्फिक्र रहिए, हम जल्द से जल्द आपके सवालों का जवाब देने की कोशिश करेंगे। अभी आप देखिए कि मैं पहले फिंगर ओपनिंग करवा रहा था और अब मैं पेशेंट को बोल रहा हूँ कि फिंगर को क्लोज़ करें, मतलब मुट्ठी बंद करें। पहले मुट्ठी खोलने का काम, अब मुट्ठी बंद करने का काम। फ्रेंड्स, ये तो थी फिंगर्स की exercises. अब हम लोग करते हैं शोल्डर और एल्बो को स्ट्रेट करके जो शोल्डर की मसल्स हैं उनको कैसे इम्प्रूव करवाना है। तो पेशेंट को बोलना है कि अपना एल्बो बिल्कुल सीधा रखे और रिस्ट के ऊपर से थोड़ा सा आप अपना हाथ रखें और पेशेंट को बोलें कि अपना हाथ कंधे से ऊपर उठाएं और हमारा जो हाथ है वो बिल्कुल सीधा होना चाहिए, एल्बो स्ट्रेट होनी चाहिए। इस प्रकार से आपके शोल्डर की मसल्स, जो डेल्टॉइड मसल्स हैं, स्कैपुला की मसल्स हैं, ट्रेपीजियस एंड बाकी सारी रोटेटर कफ, ये सब इम्प्रूव होगी तो पेशेंट को भी हाथ ऊपर उठाने में कोई दिक्कत नहीं होगी और बढ़िया से हाथ ऊपर उठेगा। और इसमें आपको थोड़ा सा रेजिस्टेंस देना है, अगर पेशेंट फ्रीली कर पा रहा है तो आपको थोड़ा सा जोर देना है। नेक्स्ट एक्सरसाइज फ्रेंड्स, एक किलो का डंबल जो मैंने पहले आपको दिखाया था वो अभी फिर से पेशेंट को पकड़वा देना है और पेशेंट को बोलना है कि आपके हाथ में वो सीधा करके टच करें। तो जैसे वो ऊपर उठाएंगे तो इनमें जो ट्रेपीजियस मसल है, पेक्टोरलिस मसल है, डेल्टॉइड मसल है, ये इम्प्रूव होगी और यही मसल्स हमारे हाथ को ऊपर उठाने में, हैंड का, शोल्डर का मूवमेंट करवाने में हेल्प करते हैं। अगर ये मसल्स मजबूत होंगे तो आपका हाथ बढ़िया उठेगा। इसको स्ट्रेंथन करने के लिए आप एक किलो का डंबल, अगर एक किलो आपसे भारी लग रहा है तो आधा किलो भी आते हैं, आधा किलो का कर सकते हैं, या कोई आधे लीटर की बॉटल आप घर पे पकड़वा करके पेशेंट को करवा सकते हैं एक्सरसाइज। अगर एक्सरसाइज में दर्द होता है वज़न पकड़वा करके तो पहले खाली वज़न से करवाइए। अब तो ये पेशेंट का इतना इम्प्रूवमेंट हो गया है, इसीलिए मैं एक किलो के वज़न के साथ करवा रहा हूँ, डंबल के साथ करवा रहा हूँ। अगर पेशेंट को, आपके पेशेंट को कोई दिक्कत होती है तो आप विदाउट वज़न भी करवा सकते हैं। आधे लीटर की बॉटल पकनी भरवा के या ढाई सौ ग्राम की, जो भी आपको पेशेंट के हिसाब से उचित लगता है आप वैसा करवा सकते हैं। धीरे धीरे आप उस पर ताकत आएगी तो आप उसमें बढ़वा सकते हैं। उसमें भी अगर पेशेंट को दिक्कत हो रही है तो फ्रेंड्स आप दोनों हाथ को पकड़वा करके भी आप मूवमेंट करवा सकते हैं। और ये जो मूवमेंट अभी आप देख रहे हैं, इसको मैं दोनों हाथ को पकड़वा करके डंबल को फ्लेक्शन, पूरा शोल्डर का फ्लेक्शन करवा रहा हूँ डंबल के साथ। तो दोनों हाथ को पकड़वा के करवाना है क्योंकि एक किलो बहुत भारी वजन हो जाएगा इसमें, इसलिए पेशेंट को कोई दिक्कत ना हो, दर्द ना हो, तो आप ये वाली exercises भी करवा सकते हैं। ये पेशेंट की एडवांस exercises हैं फ्रेंड्स। बेसिक exercises मैंने अपने चैनल में और भी बता चुके हैं, आप उसमें जा कर के मेरे चैनल में जा कर के वीडियो सेक्शन में बहुत सारी Videos हैं पैरालिसिस से संबंधित। फर्स्ट स्टेज में अगर पैरालिसिस का पेशेंट है तब क्या exercises करनी है, सेकंड स्टेज में क्या करनी है, बहुत सारी Videos मैंने डाली हैं, 200 प्लस Videos डाल चुका हूँ, आप उसमें जा कर के देख सकते हैं। फ्रेंड्स, मैं रिस्ट ड्रॉप का पेशेंट मेरे को एक बार वो बोल रहे थे कि रिस्ट ड्रॉप के लिए आप कौन सी exercises करवाते हैं, तो देखिए फ्रेंड्स, आप रिस्ट ड्रॉप में ये वाली exercises करवा सकते हैं, आधा किलो या एक किलो के वज़न के साथ या 200 ग्राम के वज़न के साथ। पेशेंट को बोलना है मुट्ठी बंद करके ऊपर उठाएं, रिस्ट एक्सटेंशन करवाएं, ताकि हमारे जो रिस्ट एक्सटेंसर मसल्स हैं वो इम्प्रूव हो जाएं, वो स्ट्रेंथन हो जाए, ताकत आ जाए उसमें, तो हमारा रिस्ट ड्रॉप ना हो। दूसरा, फिंगर की ये भी एडवांस exercises है फ्रेंड्स। हम थेरा बैंड को, ये जो थोड़ा सा लूप बैंड होता है रबड़ का, इसको हम फिंगर के पास पकड़वा करके पेशेंट को बोलते हैं कि अपना फिंगर मूवमेंट करे, फिंगर को अपने पास खींचे और छोड़े, खींचे और छोड़े। इस प्रकार से आप 10-10 बार या 20-20 बार हर एक फिंगर का मूवमेंट करवा सकते हैं। पहले हम फिंगर की ओपनिंग करवा रहे थे, फिंगर को बोल रहे थे पेशेंट को कि फिंगर ओपन करें। इस बार हम फिंगर को क्लोज करवा रहे हैं, मतलब बंद करवाने के लिए, मुट्ठी बंद और फिंगर बंद करवाने के लिए। ये सिंगल सिंगल मसल का मूवमेंट करवाने के लिए ये बहुत बेस्ट एक्सरसाइज है फ्रेंड्स। इसमें कोई प्रॉब्लम हो रही है, इसमें कोई क्वेश्चन है तो भी आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। कोई सवाल है किसी भी प्रकार का तो हम आपका जवाब देने की कोशिश करेंगे। अगर कोई बात नहीं भी समझ में आ रही है तो भी आप इसमें पूछ सकते हैं। फ्रेंड्स, बहुत अच्छी exercises है ये, आपके फिंगर के मूवमेंट को वापस ले आने के लिए सबसे बेस्ट एक्सरसाइज है।
धीरे धीरे हर एक फिंगर को देख सकते हैं आप, मैं जूम करके भी दिखा रहा हूँ। हर एक फिंगर के पास ऐसे पकड़वा करके पेशेंट को बोलना है कि फिंगर का मूवमेंट करें, फिंगर को वापस अपने पास खींच के जाएं। तो रबड़ से जो ताकत लगेगी इससे धीरे धीरे ताकत बढ़ेगी। घबराना नहीं है फ्रेंड्स, बस exercises अपने जो डॉक्टर हैं वो आप उन पे विश्वास करिए, वो जैसा बोलते हैं आप उनको वैसा करने दीजिए। जैसी exercises वो बता रहे हैं उस प्रकार से आप exercises को समझिए, घर पे करिए। कोई प्रॉब्लम होती है उनसे दोबारा पूछिए, लेकिन एक्सरसाइज तो आपको करनी पड़ेगी। बिना exercises के पैरालिसिस का पेशेंट ठीक तो होता है पर उसमें बहुत समय लगता है, धीरे धीरे ठीक होता है। तो आप exercises पे ज़्यादा फोकस करिए। मैं तो यही चाहूँगा कि हर एक पेशेंट ठीक हो, किसी को कोई ऐसा प्रॉब्लम नहीं हो। तो आप देख सकते हैं अभी थेराबैंड का साथ अभी मैं एल्बो फ्लेक्शन करवा रहा हूँ। एल्बो का फ्लेक्शन करवाने से पेशेंट का जो बाइसेप्स मसल है, जो हमारा बाजू में मसल होता है, बाइसेप्स बोलते हैं, उसकी स्ट्रेंथनिंग करने के लिए मैं थेराट्यूब का इस्तेमाल करवा रहा हूँ और पेशेंट को बोल रहा हूँ कि थेराट्यूब को अपने पास खींचे और छोड़े, खींचे और छोड़े। और ध्यान दीजिए कि इनका जो हाथ है वो बिल्कुल सीधा होना चाहिए, इस प्रकार से नहीं होना चाहिए कि वो पेट के पास लेके जा रहे हैं, ऐसा नहीं। बिल्कुल सीधा होगा तो आपका biceps muscle, brachialis muscle, brachioradialis muscle, ये सारा कुछ बढ़िया काम करेगा, सिंक्रोनाइज्ड वे में काम करेगा। तो बहुत इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स इन सब चीज़ों का ध्यान देना। दोस्तों अब जो मैं exercises करवा रहा हूँ ये एक्सटेंशन, जो एल्बो एक्सटेंशन है और शोल्डर एक्सटेंशन है उसके लिए है। अभी आपको पेशेंट के पीछे तरफ ऐसे खड़े हो जाना है और थेराट्यूब को पेशेंट को बोलना है कि नीचे की तरफ खींचें, बेड की तरफ खींचें। आप ऊपर से खड़े हो जाएंगे और उनको पेशेंट को बोलेंगे कि नीचे की तरफ खींचे, तो थेराट्यूब से जो रेजिस्टेंस लगेगा, जो ताकत लगेगी, उससे मसल्स में भी ताकत लगेगी और मसल्स जल्दी ठीक होंगे, इम्प्रूव होंगे। तो आपको हर एक मसल पे ध्यान देना है, ऐसा नहीं है कि सिंगल मसल पे ध्यान देंगे तो वो जल्दी ठीक होगा, ऐसा नहीं, आपको हर एक मसल पे का ध्यान देना है। अभी मैं एडक्शन करवा रहा हूँ, एडक्शन और एबडक्शन। तो इस प्रकार से देख सकते हैं पेशेंट का मूवमेंट अभी थोड़ा सा सिंक्रोनाइज नहीं हो पा रहा है, लेकिन कुछ समय के बाद ये भी ठीक हो जाएगा। तो धीरे धीरे कोशिश करना है और पेशेंट को समझाना है कि किस प्रकार से मूवमेंट करना है, गलत मूवमेंट ना करें। अभी देखिए मैंने पेशेंट को बोला कि किस प्रकार से हाथ को नीचे बिल्कुल सीधा लेके जाएं, एक लाइन में मूवमेंट करें, तो वो कोशिश कर रहे हैं, अपने दिमाग को बोलने की कोशिश कर रहे हैं कि इस प्रकार से मूवमेंट होना चाहिए और वो ध्यान दे करके मूवमेंट को कर भी रहे हैं। तो इस प्रकार से आपको भी फ्रेंड्स ध्यान देना है अपने पेशेंट का, और जैसे जैसे आप ध्यान देंगे exercises बहुत अच्छे से होती जाएगी। अभी मैं देख सकते हैं कि मैं डायगोनल पैटर्न जो पीएनएफ है, प्रोप्रियोसेप्टिव न्यूरोमस्कुलर फैसिलिटेशन, उसका जो डायगोनल पैटर्न वाला मूवमेंट है वो मैं करवा रहा हूँ। इसको हम लोग पीएनएफ बोलते हैं। इसमें सारे जॉइंट्स, Shoulder, elbow, forearm, wrist, fingers, ये सारा कुछ इन्वॉल्व हो जाता है और साइमल्टेनियसली सारा वर्क करता है। तो ये बहुत अच्छा एक्सरसाइज है फ्रेंड्स, आप अपने पैरालिसिस पेशेंट को करवा सकते हैं। ये फिजियोथेरेपिस्ट ही कर सकता है फ्रेंड्स। अगर आप फिजियोथेरेपिस्ट हैं और अपने पेशेंट को ठीक करना चाह रहे हैं तो पीएनएफ बहुत अच्छा एक प्रोटोकॉल माना जाता है पैरालिसिस पेशेंट के लिए, जो स्ट्रोक के पेशेंट्स हैं। ये दूसरा डायगोनल पैटर्न है, मतलब ऊपर से लेकर के नीचे shoulder flexion, elbow extension, wrist extension, और जब आप नीचे की तरफ लेके जाएंगे तो शोल्डर एक्सटेंशन और एल्बो एक्सटेंशन, थोड़ा सा इंटरनल रोटेशन करके और रिस्ट फ्लेक्शन करवाना है। इस प्रकार से कुछ मूवमेंट्स होते हैं और वो आप करवाएंगे तो पेशेंट का साइमल्टेनियसली जो डिफरेंट डिफरेंट जॉइंट्स एक समय पे काम करते हैं वो बहुत अच्छा इम्प्रूव होगा। अब पेशेंट को बोल देना है कि बैठ जाएं और बैठने के साथ साथ आप थेराट्यूब को बोलें कि वो अपने पास खींचें और सीधा करें, फिर खींचें और छोड़ें। तो इस प्रकार से जो आपका शोल्डर का बैक है, अपर बैक मसल्स हैं और आपका बाइसेप्स वगैरह हैं, ये सब इसमें इम्प्रूव होगा, ये सारा कुछ इसमें इन्वॉल्व हो जाएगा। नेक्स्ट एक्सरसाइज जो मैं पहले लेट करके करवा रहा था, अब हम लोग बैठ करके करवाएंगे। पेशेंट को बैठा देना है और आप ऊपर से ऐसे खड़े होकर के पेशेंट को बोलना है कि दोनों हाथ से पकड़ करके हाथ को नीचे करें, फिर साइड से भी अपन नीचे कर सकते हैं और नीचे करने के साथ आप हॉरिजॉन्टल मूवमेंट भी करवा सकते हैं। देखिए इस हॉरिजॉन्टल मूवमेंट कैसे हो रहे हैं, एक बार दोनों हाथों को बाहर फैलाना है फिर अंदर लेके जाना है, बाहर फैलाना है फिर अंदर लेके जाना है। मतलब इतना अच्छा इम्प्रूवमेंट पैरालिसिस पेशेंट अगर ये सारे मूवमेंट्स कर पा रहा है तो मैं समझता हूँ कि ये बहुत अच्छा इम्प्रूवमेंट है, बहुत अच्छा ये रिकवर भी कर रहे हैं, रिकवरी भी हो रही है। निराश मत हो और अपने डॉक्टर्स का exercises पे फोकस करवाएं। पेशेंट को मोटिवेट भी होना चाहिए पेशेंट, उनके घर वालों से भी मेरा यही निवेदन रहेगा कि वो घर वाले पेशेंट को मोटिवेट करें, उनको डीमोटिवेट बिल्कुल भी ना करें, उनको बोलें कि हाँ आप exercises करवाइए और एक्सरसाइज से ठीक भी होगा। तो ये देखिए अभी हम पहले दोनों हाथ का एक साथ कर रहे थे, अभी हम सिंगल हाथ का कर रहे हैं, सिंगल सिंगल हाथ का ये एडक्शन करवा रहे हैं। पहले दोनों हाथ का कर रहे थे, अब सिंगल हाथ का कर रहे हैं। तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट एक्सरसाइज है फ्रेंड्स। हर एक मसल का स्ट्रेंथन होना, ताकत आना बहुत ज़रूरी है, तभी आपका मूवमेंट बिल्कुल सही होगा। अभी मैं देखिए आधा किलो के वज़न के साथ पेशेंट को बोल रहा हूँ कि हाथ ऊपर उठाएं, एल शोल्डर फ्लेक्शन करें और एल्बो एक्सटेंशन रहेगा। तो इस प्रकार से आपके शोल्डर में, बाहाँ में, अपर बैक में ताकत आएगी। ये सारी exercises अगर आप अपने पेशेंट को करवाएंगे तो बहुत जल्दी इंप्रूवमेंट आएगा। फ्रेंड्स आज की वीडियो में इतना ही। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और कमेंट करना बिल्कुल भी ना भूलें। और ये लास्ट exercises में आप देख सकते हैं कि मैं एल्बो एक्सटेंशन करवा रहा हूँ। एल्बो एक्सटेंशन पीछे से पकड़वा करके थेराबैंड को, थेराट्यूब को पेशेंट को बोलना है कि आगे की तरफ पुश करें, धक्का मारें, तो इससे आपके जो थेराबैंड का रेजिस्टेंस लग रहा है आपके हाथ में ताकत आएगी। तो friends, thank you so much for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। कोई आपको सजेशन देना हो नेक्स्ट वीडियो किस में चाहिए तो अभी आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। अगर आप हमारे चैनल में नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। इस प्रकार की वीडियोस हम आपके लिए ही बनाते हैं, आपके लिए ही, आपके इम्प्रूवमेंट के लिए, आपके रिकवरी के लिए बनाते हैं। वीडियोस को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद friends, thank you so much.